नमस्कार तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि AutoMatte AutoTrip 4S Kit के अंदर क्या-क्या आता है सबसे पहले हमारे को मिल जाता है AutoMatte AutoTrip 4 Station Irrigation and Fertigation Controller जिसके साथ मिलता है काड़ाप्टर जो कनवर्ट करता है 220V को 24VAC के अंदर फिर 4 solenoid walls जो irrigation के अंदर help करते हैं और एक 5th bypass valve जो हमारे को Fertigation में help करता है यह तब install होता है जब Venturi head unit पे install हो जाती है फिर हमारे को मिलता है flow sensor जो borewell और कुवे में से पानी आता है यह उसके flow को sense करता है फिर एक rain sensor फिर pump start relay of 24VAC और यह हैं wire connector जो join करते हैं दो wire को की connection waterproof रहे है अब कुछ चीज़े जो हमारे को kit से अलग चाहिए रहेंगी पहली है connecting wires जो हमारे को solenoid valve और controller के बीच में जोडने में काम आएंगी farm के size के साब से यह कहीं भी 0.5 square mm से लेके 1.5 square mm के बीच में हो सकती है फिर आता है हमारा plier, wire cutter और tester यह 4 चीज़े हमारे को अलग से चाहिए रहेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि हम controller और adapter को connect करेंगे एक दूसरे से controller के अंदर जब आप खोलेंगे सामने वाला lid तो आपको बहुत सारे ports दिखेंगे और नीचे लिखाओगा 1,2,3,4 या फिर 0,24 ऐसे सारे चीज़े लिखी होंगी हमारे को क्या करना है जो adapter की जो wire है उसके अंदर दो connections होंगे पहला wire जाएगा 0 में और दूसरा wire जाएगा 24 वाले port के अंदर जैसा कि आप देख रहें connections हो जाने के बाद एक बारी के लिए हम adapter को socket में लगा के देख लेंगे कि हमारा जो controller है वो on हो रहा है कि नहीं अब हम connect करेंगे हमारे pump start relay को controller के साथ आप pump start relay में देखेंगे तो आपको दो point देखेंगे एक 10 नमबर और एक 2 नमबर जो 10 नमबर वाला point है वो connect होगा हमारे controller के M port के साथ M for Mumbai और जो 2 नमबर वाला point है pump start relay का वो connect होगा controller के C port के साथ C for Calcutta adapter और pump start relay के connection के बाद आपका controller कुछ ऐसा सा दिखेगा इसके बाद बारी आती है हमारे rain sensor की आप ध्यान से दिखेंगे तो rain sensor के अंदर आपको 2 wire दिखेंगे और controller के अंदर एक जगा पर rain लिखा होगा वहाँ पर 2 port होगे तो हमारे को इन दोनों wires को उस rain के एक एक port के अंदर डालना है जैसा की आप यहाँ पर देख रहे हैं यह है हमारा flow sensor और इसके connection भी बिल्कुल rain sensor की तरह ही होते हैं इसके अंदर से जैसे आप देख रहे हैं कि दो तारे निकल रहे हैं और controller के अंदर एक जगा पर लिखा होगा low flow उसके अंदर दो port होगे तो यह दो तारे जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वैसे controller के अंदर connect कर दीजिए अब हम अपने solenoids को controller से connect करना शुरू करते हैं पर उससे पहले थोड़ा इनके बारे में जान लेते हैं इसके अंदर एक आपको उपर green lever दिख रहा होगा जिस पर on या off लिखा होगा देखिए अगर यह lever हमारी तरफ phase कर रहा है इसका मतलब होता है वो auto mode पे है और हमारे को make sure करना है कि हमेशा यह हमारी तरफ phase कर रहा हो जब हम connection कर रहे हैं और इसको अगर आप घुमाएंगे तो यह जब दूसरी तरफ phase करने लाएगा हमारे से दूसरी तरफ तो उसका मतलब होता है कि वो manual mode पे है अब manual mode का significance यह होता है कि कोई troubleshooting हो या valve की कोई coil खराब हो गई हो तो तब manual mode काम पे आता है दूसरी चीज कि इसके अंदर आपको left और right दोनों जगा पे arrows दिख रहे होंगे तो जो arrow आपके solenoid की body की तरफ phase कर रहा होगा वो inlet होता है और जो arrow body की बाहर की तरफ phase कर रहा होगा वो outlet होता है तो अब हम connection शुरू करते हैं तो अब हम शुरू करते हैं हमारे solenoids के connection और उसके अंदर हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे अपने bypass solenoid के connection से हर solenoid के अंदर से आपको दो wires निकलते वी दिख रही होंगी तो मैंने पहली wire को red color से दिखाया है और दूसरी wire को मैंने purple color से दिखाया है पर अभी हम starting के अंदर एक B port है B जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा तो B से एक wire निकल रही है तो controller हमारा जहां पर भी लगा होगा हमारी एक solenoid 5 में से wire आ रही होगी और controller में से B से wire निकल के आ रही होगी और यह दोनों आके यहाँ पर connect होंगी और यहाँ पर आपको एक blue dot दिख रही ब्लू डॉट का यह मीनिंग है कि इसके उपर हम एक कनेक्टर लगा देंगे इस कनेक्टर से क्या होता है कि जब आप दोनों वायर्स को इसमें डाल के इसको घुमाना शुरू करेंगे जब यह पूरा घुमना बंद हो जाएगा इसका मतलब यह है कि आपका जो कनेक्शन है व जो हमने जो रिले पहले इनिशली इंस्टॉल करी थी तो उसका एक बोट गया था M में और दूसरा पोर्ट गया था C में तो यह सी का मतलब होता है कॉमन कि आपको मन से तार आ रही है एक पंस्टार रिले से तार आ रही है वह एक जगह पे जुड़ी हुई है और हमारा जो solenoid connect हो चुका है इस टाइम पर तो bypass solenoid के बाद हम connection करेंगे हमारे solenoid 1,2,3,4 का controller के साथ सबसे starting के अंदर हमारे को पता है कि हर solenoid में से 2 wire निकलती हैं तो हर solenoid की एक-एक wire को हम controller के साथ connect करेंगे solenoid 1 से start करते हुए जो आप देख रहे हैं red वाली wire निकल रही है एक solenoid 1 से और एक controller में से number 1 port में से wire निकल रही है और ये दोनों जाके जहां पर जुड रही हैं वहाँ पर एक blue dot लगा हुआ है मतलब वहाँ पर हमारे को एक connector लगाना है कि हमारा जो connection है वो waterproof हो जाए सेम चीज 3 में апलाइ होगी ढिए और सेम चीज蛇 मैं देखी जाईगी कि फॉण फोर नंबर पूरट से wire निकल रही है और वहाँ पर हम एक connection कर रहे हैं इस connection के बाद हमारे हरेक solenoid के अंदर एक-एक wire होगी जो अभी connection करने के लिए बाकी होगी solenoid number 1 से शुरू करते होए हम जो controller में से C port में से तार आ रही है जो pump start relay में से port number 2 से तार आ रही है और जो solenoid bypass वाला है हमारा उसमें से जो तार आ रही है जो हमने connection किया था उसी में जाके हम इस wire को connect कर देंगे इसके बाद क्योंकि हमारे को चारो solenoid को connect करना है same common के साथ तो फिर हम जो solenoid 1 में से wire जा रही है उसी के अंदर हम looping कर देंगे और उस wire को हम solenoid 2, 3 और 4 के साथ connect कर देंगे कि वो सारे जाके हमारे common के साथ connect हो जाए तो इसके साथ साथ हमने हमारे auto drip के सारे connections को successfully achieve कर लिया है अब हमारे को बस एक चीज धियान रखने है कि controller के अंदर आपको ports के उपर एक छोटा सा black color का switch दिख रहा होगा जिस पे on और off लिखा होगा ये controller के अंदर एक battery है उसका switch है और जब आप controller on करेंगे आपको हमेशा याद रखना है कि आपको इसको on पर रखना है क्योंकि अगर light जाती है तो जो ये battery है इसके अंदर आपके सारे programming की memory stored रहेगी that's all thank you for watching